देखिए mirror formula मतलब दर्पण का सूत्र एक है। मिरर के आगे आपने एक ऑब्जेक्ट रखा, उसकी इमेज बनी, तो ऑब्जेक्ट की दूरी, इमेज की दूरी और focal लेंथ, इनके बीच में एक रिलेशन निकालना है, ठीक है। तो पहले हम बात करेंगे concave mirror के लिए। Concave mirror बोले तो Hindi में क्या कहेंगे इसको? बोले हम कहा है Hindi का, हम तो अंग्रेजी वाले हैं। अवतल दर्पण, अच्छा हाँ हाँ याद, देखो याद हो गया, वेरी गुड। इसीलिए याद करा रहा हूँ जिससे Hindi इंग्लिश वालों को भी Hindi आ जाए, क्योंकि इंग्लिश वालों की Hindi बड़ी गड़बड़ होती है, इंग्लिश भी गड़बड़ होती है, इंग्लिश भी गड़बड़ होती है और Hindi तो गड़बड़ होती होती है। देखिए ये एक मिरर है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है, ध्यान से समझिएगा डायग्राम। ये क्या है? ये पोल है। पहले तो डायग्राम बनाना सीखेंगे। यहाँ पर हमने एक ऑब्जेक्ट रखा ओ ओ डैश, ये ऑब्जेक्ट है, वस्तु है। अब इसकी इमेज बनाने के लिए हमने कहा था कम से कम दो लाइट रे आपको मालूम होना चाहिए। तो हमने क्या किया, एक लाइट रे पैरेलल डाली इसके ए पॉइंट पर, कहाँ से होकर जाएगी? फोकस से होकर जाएगी, है ना, फोकल से नहीं, फोकस से होकर जाएगी। और एक हम प्रिंस सी से पास कराते हैं, थोड़ा बड़ा कर दो इसको, सी से पास कराते हैं तो उसी रास्ते लौट जाएगी ना। ये दोनों कहाँ इंटरसेक्ट कर रही हैं, कट कहाँ कर रही हैं, यहाँ कर रही है ना। तो इसका होता है हेड से आ रही है, इधर देखिए हेड से आकर के लाइट यहाँ कट कर रही है, तो इसका हेड यहाँ आ जाएगा और एक लाइट इसके पैर से सीधे जाएगी और यहाँ पर लौट के आएगी। भाई नॉर्मल गिरेगी तो वापस लौट आएगी ना, तो इसका पैर यहाँ बनेगा, तो इसकी इमेज ऐसे बनेगी आई I dash. Diagram clear हो गया। दूरी कहाँ से नापनी है? पी से। हमने यहाँ से एक परपेंडिकुलर डाला ए एम, ये ध्यान रखिए एम पॉइंट कहाँ पर है, पी के बहुत नज़दीक है, तो जो दूरी एम से ली जाएगी वो कहाँ से ली जाएगी? हमको दूरियों से मतलब है, हमको हाइट से मतलब, मतलब ऑब्जेक्ट की ऊंचाई कितनी है उससे मतलब नहीं है, तो उसको कहीं ना कहीं से हटाना पड़ेगा। ये ऑब्जेक्ट है ना, ऑब्जेक्ट की दूरी को किससे लिखते हैं? डायग्राम में हम नहीं बना रहे हैं, बाद में लिखेंगे। डायग्राम क्लियर हो गया। अब देखो triangle C O O dash दिख रहा है, <clears throat> दिख रहा है, और triangle C I I dash, ये दोनों एंगल 90 डिग्री हैं, ये दोनों एंगल इक्वल हैं, तो तीसरा एंगल अपने आप इक्वल हो जाएगा। अगर किसी दो ट्रायंगल के तीनों एंगल इक्वल हो जाएं तो कैसा होता है? सिमिलर होता है। क्या होता है? सिमेट्रिकल, सिमिलर होता है ना, समरूप कहते हैं Hindi में, एक जैसा रूप, ठीक है। अगर दो सिमिलर ट्रायंगल हैं तो रूल क्या होता है? करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो इक्वल होता है, संगत भुजाओं का अनुपात सेम होता है। तो पहले तो डायग्राम के बारे में आप लिखेंगे, कितना लिखेंगे? कुछ नहीं लिखेंगे आप, आप लिखेंगे ओ डैश एक ऑब्जेक्ट है, उसका इमेज ये बन रहा है, काम खत्म। आपको ये लाइट उधर गई उधर गई किधर गई, मारो गोली, ज़्यादा थ्योरी नहीं, ठीक है। तो आप देखिए triangle C O O dash similar है triangle C I I dash के। ये सिमिलर का साइन होता है ना, ये सिमिलर होता है यानी नाक नक्शा एक जैसा, और ये हाथ पैर एक जैसा बराबर हो गया तो हो जाता है कॉन्ग्रुएंट, पढ़ा है ना, तो दोनों सिमिलर हो गए, तो कर, करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो इक्वल होता है।
सर हम लोग डबल वाले बनते हैं, मतलब यही वाला
हैं ले ले वो एक लगभग इक्वल जब होता है कोई चीज़, अप्रॉक्सीमेट इक्वल होता है, हैं वाह भैया वाह, जितना बड़े होते जा रहे हो वैसा छोटी छोटी बातें बहुत छोटी दिखती लगती हैं। सुनिए ध्यान से, सिमिलर है ना, तो सिमिलर में क्या होता है, करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो इक्वल होता है। करस्पॉन्डिंग साइड बोले तो इक्वल एंगल के सामने की साइड्स। देखो इसमें इस वाले एंगल के सामने कौन है, ओ डैश, इसके सामने कौन है, आई आई डैश। तो यहाँ क्या आएगा, O dash upon I I dash बराबर सी ओ अपान सी आई। इक्वेशन नंबर वन समझ में आ गई बात? हम्म भाई इस एंगल के सामने ओ डैश है और इसके सामने I dash है, और ये सी ओ है, ये सी आई है, हमको इस साइड से मतलब है नहीं, इसलिए इसकी हम बात करेंगे नहीं, सावधान। अब इधर आइए, ये दो ट्रायंगल दिख रहे हैं, एफ आई आई डैश और एफ ए एम दिख रहा है, ये 90, ये 90, ये एंगल इक्वल है, तो ये तीसरा एंगल अपने आप इक्वल हो जाएगा, तो दोनों ट्रायंगल कैसे हो गए, सिमिलर हो गए। Triangle F I I dash similar triangle A F M. तो अब देखो करस्पॉन्डिंग साइड लेंगे कौन सी, इसकी हेल्प लेंगे हम। हमने पहले यहाँ क्या लिया था, ओ डैश, तो यहाँ क्या लेंगे पहले हम, ए एम। तो A M upon I I dash is equal to F M upon F I. क्या ए एम को ओ डैश के इक्वल ले सकते हैं? भाई पैरेलल लाइन गई है ना, तो दोनों दूरियाँ कैसी हैं, बराबर हैं, तो यानी कि ए एम को क्या ले सकते हैं, O dash upon I I dash बराबर F M upon F I. क्यों लिखा हमने इसको, क्वेश्चन नंबर टू डाल दिया। क्यों लिखा हमने, क्योंकि हमने कहा ए एम की वैल्यू ओ डैश के इक्वल है। यहाँ तक पहुँचिए पहले आप,
अपोजिट साइड्स ऑफ रेक्टेंगल लिख सकते हैं, अपोजिट साइड्स ऑफ रेक्टेंगल।
हैं समझ में आ गया ना? हाँ ठीक है, वो सब अंडरस्टूड है। ये बस यहाँ लिख दोगे, अपने आप एग्जामिनर जान गया कि तुम जान गए, और तुम जान गए तो वो जान गया, ठीक है। नोट करिए इसको।
अच्छा, इन दोनों इक्वेशन को देखो, दोनों का लेफ्ट हैंड साइड इक्वल, तो राइट हैंड साइड भी इक्वल कर दीजिएगा। लिखेंगे by equation one and two, समीकरण एक और दो से, तो ये हो जाएगा C O upon C I is equal to F M upon F I. बस आपको कुछ नहीं करना है, ये वैल्यू निकाल के यहाँ रख देनी है, अपने आप प्रूफ हो जाएगा। पहुँचिए यहाँ तक। अब देखो डिस्टेंस कहाँ से मेजर करनी है, पी से। सावधान, पी से दूरियाँ सब इधर होंगी ना, तो निगेटिव के पॉजिटिव सब दूरियाँ निगेटिव आएँगी, ठीक है। दूरी कहाँ से नापनी है, पी से। एम पॉइंट को पी के बहुत नज़दीक मान के हम चल रहे हैं, ठीक है। देखो पहले हम सी ओ की बात करते हैं, दूरियाँ निकालने जा रहे हैं, सी ओ बराबर, क्या सी ओ आपका पी से दूरी दिख रही है, तो सी ओ को क्या ले सकते हैं, डायग्राम देखो, पी ओ में से पी सी माइनस कर दो, पी ओ में से पी सी माइनस कर दो, तो पी ओ में से पी सी माइनस कर दो, ठीक है। पी ओ क्या है, वस्तु की दूरी है ना, ऑब्जेक्ट की दूरी किससे लिखते हैं, ऑब्जेक्ट यू ही होता है, ऑब्जेक्ट यू होता है, प्लस या माइनस, तो यानी माइनस का यू हो जाएगा और माइनस पीसी क्या है, दिखाई कम पड़ रहा है कि कुछ दिक्कत हो रही क्या, सर दर्द हो रहा है, आर है ना, प्लस या माइनस, नींद आ रही क्या, तो माइनस का आर हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, आर। लेकिन आपको आर नहीं चाहिए, आपको एफ चाहिए, तो आर और एफ में क्या रिलेशन होता है, ये टू एफ होता है ना, तो यानी minus U plus two F हो गया, यानी सी ओ निकल आया। इधर आ जाओ, सी आई, सी आई दूरी ये बीच वाली है, क्या करेंगे, पी सी में से पी आई माइनस कर दो, मैथमेटिकली दिख रहा है यहाँ पर, डायग्राम से ही दिख रहा है, तो यानी कि पी सी में से पी आई माइनस कर दो, पी सी क्या है, रेडियस है ना, प्लस या माइनस, माइनस का आर और माइनस पी आई क्या है, इमेज की दूरी है ना, बस जहाँ इसका इमेज बन रहा है इसको वी लिखेंगे, माइनस या प्लस, माइनस, तो ये साइन क्या हो जाएगा, प्लस। आर को क्या ले सकते हैं, टू एफ, तो माइनस का टू एफ प्लस वी निकल आया। अब यहाँ पे आ जाओ, एफ एम, आपको एफ एम निकालना है तो एम कहाँ पर आ जाएगा, पी पॉइंट पर, क्योंकि कहेंगे ये पर्चा छोटा है तो एफ एम को आप क्या ले सकते हैं, एफ पी। एफ पी क्या हो जाएगा, एफ माइनस या प्लस, माइनस। फोकस कल हमने कुछ बताया था, दिया था आपको, कॉनकेव का फोकल लेंथ निगेटिव होती है पॉजिटिव होती है, ले निगेटिव होती है। कल हमने एक चीज़ बताई थी, डायग्राम में बना रहा था, हमने कहा ये आपका होमवर्क है, अब आप लोग समझ रहे हैं कि भूल गए होंगे, बाई चांस आ गया यहाँ पर। अब एफ आई पे आइए, एफ आई एफ आई ये दूरी है ना, कैसे निकालोगे? पी आई में से पी एफ प्लस कर दें, माइनस कर दो, तो पी आई में से पी एफ माइनस कर दो। पी आई बोले तो माइनस का वी और माइनस ये प्लस का एफ, दूरियाँ सब निकल आई। Putting all values in equation number 3, putting all the values, putting all the values in equation 3, सभी मान समीकरण 3 में रखने पर, क्या पुटिंग वर्ड सही है?
नहीं सर।
नहीं सही है, तो फिर अब चूंकि ये फिजिक्स है इसलिए सब कुछ सही मान लिया जाता है, कौन अंग्रेजी इतनी देखता है। अब मैं पुटिंग करने जा रहा हूँ, देखो अब डायग्राम रब कर दें, बन गया ना। अब देखिए डायग्राम की अब ज़रूरत हमको नहीं है, सावधान। अब दूरियां रख लें फिर इसको रब करते हैं। देखो ध्यान से, पेन चेंज कर लें। आइए देखिए सीओ की जगह, बस भाई साहब, सीओ को क्या लिखेंगे आप? Minus U plus two F, minus U plus two F upon C I minus two F plus V, minus two F plus V बराबर एफ एम माइनस का F upon F I minus का वी प्लस एफ, माइनस का वी प्लस एफ। बस सिंपल मैथमेटिक्स, इसमें करिए क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। देखिए इसको इधर ले जाएंगे, यू को मल्टीप्लाई कर रहे हैं, U V minus U F minus two F V plus two F square is equal to, इधर क्या आएगा, इसको इधर ले आओ, two F square minus F V, ये आएगा ना। अब देखिए ये दोनों साइन सेम है, दोनों कैसे हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे। अब दोनों सभी एक बिरादर के एक तरफ रखिए। देखो ध्यान से, यू वी अकेला है ना, लिखा रहने दो, यू एफ अकेला है, लिखा रहने दो, एफ वी माइनस का है, ये माइनस का टू एफ वी है, ये माइनस किधर आएगा तो प्लस का, तो यहाँ क्या बचेगा, माइनस का एफ वी बराबर ज़ीरो। अब इसको अलग अलग कर दो, तो सभी को यू वी एफ से डिवाइड कर दो, सबको अलग अलग करने के लिए। तो यू वी को डिवाइड किससे किया हमने, यू एफ से, माइनस यू एफ को डिवाइड किया यू एफ से, माइनस एफ वी को डिवाइड किया यू एफ से, इक्वल टू ज़ीरो। यहाँ क्या बचेगा, वन अपान एफ बचेगा, माइनस यहाँ वन अपान वी बचेगा, माइनस यहाँ वन अपान यू बचेगा। तो one upon F is equal to one upon U plus one upon V. ध्यान रखिएगा लेंस का फार्मूला हल्का चेंज है, इसी में माइनस लग जाता है, मिरर के फार्मूले में प्लस होता है, लेंस के फार्मूले में माइनस लग जाता है। थोड़ा टेढ़ा लिखा है, समझने की कोशिश करिएगा। समझ में आ गई बात? तो ये आपका प्रूफ हो गया।